दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने मूँ के अंदर या मसूडों के अंदर होने वाले बदलाओ या लक्षणों के आदार पे ये पता लगा सकते हैं कि कहीं आपको डाइबिटीज तो नहीं है दोस्तो मैं हूँ डॉक्टर मुशरफ हुसान और मैं इसी तरह के वीडियो आपके सामने लेके आता हूँ हैल्ट से रिलेटिड इन्फरमिटिव वीडियो तो अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले तो आईए हम बात करते हैं कि वो कौन से लक्षन है जिनके एदार पे आप पहचान सकते हैं कि कहीं आपको डाइबिटीज तो नहीं है डियापुटीज का मतलब होता है कि आपकी खून के अंदर शुगर की मातरा का बढ़ जाना और जब शुगर की मातरा खून के अंदर बढ़ती है तो उसके कुछ लक्षन आता है जैसे मरीज को बहुत बार जल्दी पेशाब आता है उसको भूख बहुत जादा लगती है और उसको प्यास भी जादा लगती है क्योंकि मरीज बार बार पेशाब करता है और जादा पेशाब करने से उसके शेरी में पानी की कमी भी होने लगती है तो उसके कारणार से उसको प्यास भी जादा लगती है मूँ सूखने लगता है उसकी जबान सूखने लगती है ऐसा होने से मरीज के मुँ में च्छाले होने लगता है तो अगर मरीज के मुँ के अंदर च्छाले हैं और अगर वो जल्दी से ठीक नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि उस मरीज़ को diabetes हो अब क्योंकि infection का खत्रा बढ़ जाता है उन मरीज़ों में जिन के अंदर blood sugar ज़ादा होता है इसलिए एक तो infection जल्दी होता है, मुँ के अंदर fungal infection भी हो सकता है और दूसरे infection भी हो सकता है जो जल्दी से ठीक नहीं हो पाते हैं दूसरा लक्षन क्या होगा कि जो आपके मसूडे हैं उनमें सूजन आना शुरू हो जाती है मसूडों का रंग लाल होने लगता है और कई बार मसूडों से जो है वो खून में आने लगता है उसका कारण भी वापे होने वाले इंफेक्शन्स हैं और ब्लड शुगर का खून के अंदर जादा मात्रा में होना होता है ये देखा गया है कि जिन मरीजों का ब्लड शुगर जादा हाई होता है उनके दात जल्दी गिरते हैं दात कमजोर होते हैं और दो गुना स्पीट से ऐसे मरीजों के दात तूटने लगते हैं जो तीसरा लक्षन होता है और जो एक तरह से इसकी बेस पे तो आप बड़ी असानी से मरीज को डाइग्नोस भी कर सकते हैं कि हाँ उसको ब्लड शुगर है मरीज को एक अलगी तरह की सांस के अंदर स्मेल आती है या दुरुगन आती है मरीज जब सांस लेता है तो उसको एसी टोझ जैसी एक बड़बु आती है मरीज के मूंसे इसको हम फ्रूटी स्मेल वृत के नाम से जानते हैं acetone को आप पचान सकते हैं कि जो nail polish remover होता है उसके अंदर जिस तरह की smell होती है उसी तरह की ऐसे मरीजों के मुझे smell आती है मीठी पलों के जैसी खुश्बू आती है जो acetone के अंदर से आती है तो अगर ऐसा होता है तो ये मान के चला जाए कि फिर blood sugar का level बल्क शायद काफियत तक बढ़ गया होगा क्योंकि जब बलड शुकर बहुत जादा होता है तो हमारा लिवर जो है वो कीटोंस बनाने लगता है और जब कीटोंस खून के अंदर जादा होता है तो फिर इस तरह की स्मेल आने लगती है सांस के साथ और इसी तरह की जो एक स्मेल है जब मरीज पेशाप करता है तो उसके अंदर से भी इस तरह की एक फिरूटी स्मेल आने लगती है तो इसका करान होता है मरीज के खून के अंदर कीटोंस बोडिस का जादा बन जाना generally ketone bodies जो है वो type 1 diabetes में ज़्यादा बनते हैं लेकिन अगर type 2 diabetes में भी blood sugar ज़्यादा हो गया है तो वहाँ पे भी इस तरह की smell आएगी तो अगर आपको ये कोई भी लक्षन मिलते हैं आपके मूँ के अंदर से दुरगंद आती है छाले हो जाते हैं आपके मसूडे सूजने लगते हैं और आपके पेशाब से इस तरह की smell आती है और सांस से इस तरह की ऐसी टोन जैसी smell आती है तो बिना देर किये अपना blood sugar चेक करा है और डॉक्टर से जरूर मिले क्योंकि blood sugar अपने आप में एक बहुत बड़ी बिमारी है बिमारीों का भंडार है या syndrome है अगर आपने समय रहते धिया नहीं दिया और भी बहुत सारे बिमारीया डवलप हो सकती है तो आप अपना धियान रखें अपनी सेहत का ख्याल रखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भोले ना नियवाद